प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को उन चार अंतरिक्ष यात्रियों के नामों की घोषणा की, जो देश के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन gaganyaan के लिए ट्रेनिंग ले रहे हैं। मोदी ने तिरुवनंतपुरम के पास थुम्बा में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का दौरा किया। यहाँ उन्होंने बताया कि group captain Prashanth Balakrishnan Nair, group captain Angad Pratap, group captain Ajit Krishnan और wing commander Shubhanshu Shukla Gaganyaan mission के लिए अंतरिक्ष यात्री हैं। उन्होंने इन चारों को अंतरिक्ष यात्री पंख दिए। इस बीच gaganyaan को लेकर एक रोचक मोड़ आया है। जिन चार गगनवीरों को चुना गया है, उनमें से केवल दो या तीन ही अंतरिक्ष यात्री gaganyaan mission पर स्पेस में जाएँगे, जबकि एक एस्ट्रोनॉट अमेरिका के स्पेस मिशन का हिस्सा बनेगा। इस मिशन के लिए पीएम मोदी के अमेरिका दौरे के दौरान सहमति हुई थी। सूत्रों के अनुसार, प्रधानमंत्री मोदी की अमेरिका यात्रा के दौरान ISRO और नासा के बीच डील हुई थी। इस डील के अनुसार international space centre ISS mission के लिए इन चारों में से एक पायलट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। इस मिशन की योजना भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन gaganyaan से पहले बनाई जाएगी ताकि अंतरिक्ष यात्रियों को gaganyaan के लिए अच्छी योजना बनाने के लिए इस मिशन से जरूरी जानकारी और ट्रेनिंग मिल सके। केरल के पलक्कड़ जिले में नेनमारा के रहने वाले हैं। उन्होंने रूस में स्पेस फ्लाइट मिशन की ट्रेनिंग ली है। वह एनडीए से ग्रेजुएट हैं और एयरफोर्स एकेडमी में सोर्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित हुए। वह 19 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में एयरफोर्स में बतौर कमीशन्ड अफसर शामिल हुए। वह कैट कैटेगरी के फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर और टेस्ट पायलट हैं। उन्हें 3000 घंटों से ज्यादा उड़ान का अनुभव है। उन्हें सुखोई, मिगी इक्कीस, मिग उनतीस, हॉक, डॉर्नियर, ए एन बत्तीस समेत तमाम तरह के विमानों को उड़ाने का अनुभव है। वह अमेरिका के अलबामा में USA air command and staff college से फर्स्ट रैंक के साथ ग्रेजुएट हैं। वह सुखोई स्क्वाड्रन की अगुवाई भी कर चुके हैं। नायर के पड़ोस में रहने वाली बुजुर्ग महिला ने उनके बचपन को बताया कि प्रशांत बहुत अच्छा बच्चा है। मैं उसे तब से जानती हूँ जब वे चार या पाँच साल का था। मुझे यकीन था कि वह अच्छे पद पर पहुंचेंगे, लेकिन यह उपलब्धि मेरी उम्मीदों से परे है। नेनमारा के विधायक ने कहा कि लोगों का उत्साह शब्दों से परे है। प्रशांत अब न सिर्फ केरल बल्कि पूरे देश का गौरव बन गए हैं। तमिलनाडु के चेन्नई में 19 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को जन्म हुआ। वह भी एनडीए के छात्र रह चुके हैं और एयरफोर्स एकेडमी में राष्ट्रपति के स्वर्ण पदक और सोर्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित हो चुके हैं। वह वायुसेना की फाइटर स्ट्रीम में 21 जून 2003 को शामिल हुए। ग्रुप कैप्टन अजित कृष्णन को 2900 घंटों का उड़ान अनुभव है। वह फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर और टेस्ट पायलट हैं। कृष्णन भी सुखोई तीस एम के आई, मिगी की मिग उनतीस, जगुआर, डॉर्नियर और एन बत्तीस जैसे कई विमान उड़ाने का अनुभव है। वह defence services staff college Wellington के छात्र भी रह चुके हैं। ग्रुप कैप्टन अंगद प्रताप का जन्म 17 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को प्रयागराज में हुआ था। वह एनडीए के पूर्व छात्र हैं और 18 दिसंबर 2004 को भारतीय वायुसेना की फाइटर स्ट्रीम में कमीशन हुए थे। अन्य गगनवीरों की तरह ग्रुप कैप्टन अंगद भी फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर और टेस्ट पायलट हैं। उन्हें करीब 2000 घंटों का उड़ान अनुभव है। ग्रुप कैप्टन अंगद प्रताप ने कई प्रकार के विमान जैसे सुखोई तीस एम के आई, मिग इक्कीस, मिग उनतीस, Jaguar, Hawk, Dornier, A N बत्तीस उड़ाए हैं। विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला का जन्म यूपी के लखनऊ में 10 अक्टूबर 1985 को हुआ था। वह भी gaganyaan mission में शॉर्टलिस्ट हुए अन्य प्रतिभागियों की तरह एनडीए के पूर्व छात्र हैं। विंग कमांडर शुक्ला 17 जून 2006 को वायुसेना की फाइटर स्ट्रीम में कमीशन हुए। वह फाइटर कॉम्बैट लीडर और टेस्ट पायलट हैं। उन्हें करीब 2000 घंटों का उड़ान अनुभव है। विंग कमांडर शुक्ला ने सुखोई तीस एम के आई, मिग इक्कीस, मिग उनतीस, Jaguar, Hawk, Dornier, A N बत्तीस जैसे कई विमान उड़ाए हैं। इन्होंने रूस की राजधानी मॉस्को के Yuri Gagarin cosmonaut training centre में ट्रेनिंग हासिल की है। भारत का पहला मानवयुक्त स्पेस मिशन है। इसके तहत चार astronauts को 400 किलोमीटर ऊपर धरती की लोअर ऑर्बिट में स्पेस में भेजा जाएगा। दो से तीन दिन स्पेस में बिताने के बाद उन्हें सुरक्षित वापस हिंद महासागर में समुद्र के भीतर उतारा जाएगा। ISRO ने इस मिशन की टेस्टिंग पिछले साल की थी। बुधवार को ISRO ने इसके क्रायोजेनिक इंजन की टेस्टिंग भी की। इस मिशन में H S F C human space flight centre का खास योगदान है। ISRO का gaganyaan mission साल 2025 तक लॉन्च होगा। हालाँकि इसके शुरुआती चरणों को इसी साल यानी 2024 तक पूरा किया जा सकता है। इसमें दो मानवरहित मिशन को अंतरिक्ष में भेजना शामिल है। जब ये मिशन सफल होंगे उसके बाद ही एस्ट्रोनॉट को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। मिशन का हिस्सा बनने के लिए बड़ी संख्या में पायलट्स ने एप्लीकेशन दी। इनमें से 12 ने बेंगलुरु में सितंबर 2019 में पहले लेवल का सिलेक्शन प्रोसेस पूरा किया। यह चयन वायुसेना के तहत आने वाले institute of aerospace medicine IIM की ओर से किया गया। इसके बाद कई सिलेक्शन राउंड हुए और आखिर में आईआईएम और ISRO ने अंतिम चार को सिलेक्ट किया। जून 2019 में ISRO और रूस की स्पेस एजेंसी के बीच पायलट्स की ट्रेनिंग के लिए करार हुआ था। इसके बाद इन चारों पायलट्स को 2020 में शुरुआती ट्रेनिंग के लिए रूस के Yuri Gagarin cosmonaut training centre भेजा गया। वहां पर फरवरी 2020 से मार्च 2021 तक इनकी ट्रेनिंग हुई। उसके बाद से चारों को कई एजेंसियों और सशस्त्र बल की ओर से ट्रेनिंग दी जा रही है। ISRO अपने मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र एचएसएफसी को प्रशिक्षण के लिए विभिन्न सिमुलेटरों से लैस करने पर काम कर रहा है। वे फिट रहने के लिए आईएफ के साथ नियमित रूप से उड़ान भरना जारी रख।